हेलो फ्रेंड, माई टेक सपोर्ट में एक बार फिर से स्वागत है और आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे हम अपनी गल्फ्रेंड का नंबर ट्रेस कर सकते हैं, उसे हैक कर सकते हैं और उसकी सारी पर्सनल इर्फॉर्मेशन हम आसानी से पा सकते हैं और ये भी जान सकते हैं कि उसने कब और किस समय किसको कॉल किया है, किसको SMS किया है तो ये सब जानने के लिए देखते रहे इस फुल वीडियो को तो चलिए फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं जो अभी आपको स्क्रीन देख रही है, मान लेते हैं ये फोन हमारी गल्फ्रेंड का है या लड़किया मान सकती है, ये हमारे बॉइफ्रेंड का फोन है तो अब इसमें आपको क्या करना है तो सबसे पहले अपना इंटरनेट खोल लीजे और इंटरनेट में अब ब्राउजर में सर्च कीजिए तो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ और इसे सर्च कर लेता हूँ तो अब मैं इसको सर्च कर रहा हूँ और यहाँ लॉग इन के लिए उपर आ रहा है और नीचे Android एप्लिकेशन इंस्टॉलेशन आ रहा है तो आपको Android इंस्टॉलेशन पर क्लिक करना है तो यहाँ से अब आपको एप्लिकेशन डाउनलोड करनी है तो यहाँ डाउनलोड पे क्लिक कर दें और यहाँ से यह एप्लिकेशन को इंस्टॉल कर लें चलिए मैं भी इसे डाउनलोड कर लेता हूं और इंस्टॉल कर लेता हूं तो यहाँ से यह एप्लिकेशन अब डाउनलोड होने लगा है तो चलिए अब यह एप्लिकेशन डाउनलोड होने वाला है तो अब यह जब डाउनलोड हो चुका है इसे इंस्टॉल कर लेते हैं तो यहां पर हम next कर देंगे और इसको application को install कर लेंगे यहां से install पर क्लिक करिए और इस application को install कर लीजिए अब इसे install करने के बाद मैं इसे open कर लेता हूँ तो यहां next करने से पहले आपको कुछ और work करना है आपको अपनी google setting का एक icon आता होगा चलो मैं आपको site में दिखा देता हूँ तो आपको google setting में जाके कुछ changes करने है वह मैं changes दिखाता हूँ क्या करने है आपको तो यहां से यहां देखिए google setting में जाके security में जाके आपको क्या करना है सबसे नीचे जाके जो screen device for security आ रहा है उसको off करना है उसके बाद फिर हम अपनी application पर जाएंगे तो यहां से अब मैं दुबारा से अपनी application पर जाता हूँ और यहां देखिए उपर application नहीं आ रही है क्योंकि यह head हो जाती है application बहुत जल्दी तो यहां से अब कहांगे यह application तो मैंने application को खोल लिया है अब यहां पर मुझे क्योंकि मैं नया हूँ तो इसलिए register new पर करना पड़ेगा और यहां आप अपनी email आईडरी और नया password डाल दीजे तो अब मैं यहां पर अपनी ID डाल रहा हूँ और अपना password डाल देता हूँ तो यह work जो भी हम कर रहे हैं वह अपने boyfriend और जो भी लड़कियां अगर इसे use कर रही है तो उनके boyfriend के phone में करना है तो अब हमने वहां अपना password और अपनी email ID डाल कर वहां से register कर दिया तो मैंने अब इसको register कर दिया है देखते हैं अब यह क्या screen पर आ रहा है device administer तो आपको यहां से इसको भी activate करना है चलिए इसको भी activate कर देते हैं तो यहां से मैं जैसे ही इसको activate करूंगा तो हमारे सामने एक नया page खुलके आ जाएगा जिस पर लिखके आएगा configuration तो अब हम हमें यहां पर configuration पर भी click करना है तो चलिए इस पर भी click कर देते हैं अब हमें यहां से head icon जरूर करना है यहां पर password उपर लिखके आगया है जो हमें dial करना है hash 2013 जिससे कि हम कभी भी इस application को दुबारा खोल सकते हैं क्योंकि यहां से application का icon तो head हो जाता है चलो तो वह hide हो चुका है अब मैं आपको दिखाता हूं कि जो इस पर password लिखके आ रहा था मतलब जो dial word है तो इससे dial कर लेते हैं और इससे application open करके एक बार देखते हैं तो यहां स मेरा code आ रहा था hash 2013 star तो इससे click करते हैं और यह देखिए अब application खुल गया तो यहीं से application आप cable खुल सकते हैं उसके अलावा कहीं भी application का कोई नामों निशान नहीं है तो इससे आपको कोई problem नहीं हो सकती जिसके phone में भी आप यह work कर रहे हैं उसको कभी पता नहीं लेगा कि या आप उसकी information चुरा रहे हैं तो चलिए अब desktop पे या Android पे चलते हैं अब हमारा इस phone का work खतम हुगा तो चलिए अब यहां पर हमें फिर दोबारा से वही करना है अपने browser में जाए और वही search कीजिए the truth spy तो यहां से मैंने पहले desktop कर लिया है इससे आसानी हुआती ही थोड मुझे login करना इस पर इस बार Android installation में नहीं जाना है तो चलिए अब इस पर भी click कर लेते हैं तो अब अपना email ID और password डाल देता हूं जो मैंने register कर चुका हूँ तो देखिए अब ये मेरा account खुल जाएगा ये वही account है जिसको मैंने पहले register किया था उस Android phone में तो उस Android phone की पूरी जानकारी मुझे यहां website देगा कि उसने क्या phone किया था क्या किसको message किया था और कहां से किया था तो वो सारी जानकारी इसके अंदर होती है वो यहीं से मुझे पूरी information मिल जाएगी जैसे कि यह देख रहा है आप dashboard खुल चुका है और यहां पर मुझे चार फीचर जो है जो जनरली हम यूज करते हैं हमें बाकी इतनी सारी फीचर की ज़रूरत नहीं है SMS, call history, GPS history और auto answer तो यह चार option हमें standard में मिलते हैं फ्री में मिल history पर क्लिक करेंगे sorry friend मेरा account अभी since नहीं है तो इसे since करने के लिए हम उपर जो देख रहा है tips to make your account इस पर क्लिक करेंगे और यहां एजस्ट और तो यहां पर हम क्लिक करके अपना account को since करेंगे तो यहां आपको SMS, call history और यहां यह auto answer पर पहले टिक करना है उसके बाद उपर जो save प्लिक के आ रहा है आपको save and sis now इस पर क्लिक करके इसे आप update कर लीजिए उसके बाद आप अपनी call history को hold के देखेंगे या SMS को खोल के देखेंगे तो पूरी तरह से सबी detail आपको दिखा देगा तो यहां से मैं अब call history पर क्लिक कर लेता हूं और अब देख लेता हूं क कि अभी तक मेरा account since हुआ या नहीं वहां detail आई या नहीं तो यहां देख लेते हैं चेक करके तो देखिए अब यहां मेरी पूरी full detail आ गई है उस android की जिसको मैंने hack किया था और जिसकी जानकारी मुझे चाहिए थी तो यहां से SMS भी check कर सकते हैं SMS भी मेरे सारे आ चुके हैं तो इस तरीके से आप अपने girlfriend या किसी अपने friend की full जानकारी ले सकते हैं कि वो किस से बाते करता है किस से SMS करती है तो वो सब आप जानकारी ले सकते हैं तो friends अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो आपको मैं यहां दिखा रहा हूँ आप अगर वीडियो देखते होंगे तो नीचे इस तरह से सब्सक्राइब लिग के आता है आप इस पे लिक करके मेरे चैनल को तक्यों वाचिंट मैं चैनल